प्रणाम सद्गुरू जीवन में हमारी एक जिम्मेदारी है जिसे हम पूरा करने की कोशिश करते हैं वो है बच्चों का पालन करने की बच्चों का पालन करने की लेकिन जब हमें कोई फैसला लेना होता है तो हम दिक्कत में पढ़ जाते हैं हमारे सामने समस्य आ जाती है कि क्या करें या क्या ना करें क्या आप हमें थोड़ी सलाह दे सकते हैं कि जब हमें बच्चों के बारे में कुछ तै करना हो कि हम कोई फैसला लें या ना लें तो हमें किन बातों को ध्यान में रखना चाहिए आप उनके लिए सारे फैसले क्यों ले रहे हैं? यही तो समस्या है मुझे यकीन है कि मैं फैसला लेने के लिए सही इंसान नहीं हूँ लेकिन फैसला लेना चाहिए या नहीं जब हालात ऐसे हो तो मुझे क्या करना चाहिए? पहले चीज हमें ये समझनी होगी कि बच्चे आपके माध्यम से आते हैं वो आपसे नहीं आते वो आपकी प्रॉपर्टी नहीं है कि आप उन्हें जैसा चाहें वैसा रख सकें नहीं, वो नहीं है अगर आप उन्हें अपनी प्रॉपर्टी या अपना फ्यूचर इंवेस्ट्मेंट मानते हैं अगर आप उनके साथ इस तरह पेश आते हैं तो आप अपमान कर रहे हैं इस स्रिष्टी का और स्रिष्टा का भी और आपको इसकी कीमत चुकानी होगी वो कीमत या तो यह जीवन के रूप में आएगी या शायद ही आपके बच्चों के रूप में आएगी हाँ, यह दुर्भाग्ये की बात होगी मैं यह कह रहा हूँ किसी माता-पिता के लिए यह बहुत कठोर बात है लेकिन मैं ऐसा कह रहा हूँ क्योंकि एक बच्चे का माता या पिता बनना भी क्रूरता है बच्चे को इसकी जरूरत नहीं है लेकिन देखिए कई तरीकों से आप हर संभव कोशिश कर रहे है कि वो आप पर निर्भर रहे किसी न किसी तरह से आप उसे आजाद करने के बारे में नहीं सोच रहे तो जैसे ही आप ये काम शुरू करते हैं आप चाहते हैं कि बच्चे आप से जुडाव महसूस करें है ना हाला कि आप खुद भगवत गीता खोल कर पढ़ते हैं और कहते हैं आपको मोह नहीं पढ़ना चाहिए अपनी पतनी से कहते हैं देखो मुझसे मोह मत रखो पर आपके बच्चे आप उनसे अपना जुडाप चाहते हैं बच्चे पैदा करने का फैसला लेने से पहले आपको इन बातों पर सोचना चाहिए, पर अगर वो हो चुके हैं, तो कम से कम अब आपको इसके बारे में ठीक तरीके से, गंभीरता से सोचना चाहिए. एक बात तो ये है, कि अगर आप दुनिया के लिए कुछ ऐसा बनाना चाहते हैं, जो आपसे बहतर हो, ये जरूरी है? अगर आप एक बच्चा पैदा करते हैं, वो कम से कम आपसे एक कदम बहतर होना चाहिए, है न? अगर वही बकवास दुबारा होने वाली है, तो क्या फाय इमांदार होना होगा, बले ही इमांदार होने में शर्म का सामना करना पड़े, पर आपका 100% इमांदार होना महतुपून है, अधिकतर माता-पिता के लिए बहुत कठिन होता है, क्योंकि इसी जगा पर उनकी धौस चलती है, उन्हें अपने बच्चों के रूप में बढ़ आप उसे भी खो रहे हैं, आज कल और भी पहले हो रहा है, है ना, आप उसे और भी पहले खो रहे हैं, तो तो वो कितने साल के है, चार ठीक है, तब तो सुधार की गुंजाइश है आपको ये करना ही होगा उनका पालन करना बंद करें उन्हें बस अच्छे साथ की जरूरत है घर में घूमते हुए किसी बेहुदा बॉस की नहीं पैकिने, जब आप बड़े हो रहे थे क्या आपको अच्छा लगता था, कि कोई आपको ओर्डर देता रहे क्या आपको अच्छा लगता था, नहीं तो उन्हें एक दोस्त की जरूरत है उन्हें किसी माता या पिता की जरूरत नहीं है वो काम पहले ही हो चुका है पिता बनने का या मा बनने का मतलब है आप उनसे केवल इसी माएने में आगे हैं, कि आप उनसे कुछ साल पहले यहाँ आएं, बस इसी में आप आगे हैं, आपके पास और कौन सी योगिता है? कि आपको पूरा भरोसा है कि आप अपने बच्चे से ज्यादा समझदार है? हमें भरोसा है कि हम नहीं है, तो आपके समझने लायक सबसे एहम बात यही है, कि आप उनसे केवल कुछ साल पहले यहाँ आएं हैं, आपने बस इतना ही किया है कि आप कुछ साल पहले यहाँ टपक पड़ें, इसके अलावा आपके पास कोई योगिता नहीं कि आप उन्हें बताएं कि क्या करना है और क्या नहीं, हाँ या ना? लेकिन, दूसरा पहलू यह है कि अगर आप उन्हें नहीं बतातें, तो सडकों पर उन्हें गैर जरूरी सलाहें मिलने लगेंगी, आपको बस इसी से उन्हें बचाना है, लेकिन अगर आपको उन्हें इससे बचाना है, तो आप में इतना साहस होना चाहिए कि आप उन्हें इस तरह से पालें, कि वो आपसे भी कोई सलाह न ले, आप कहते हैं मेरी बात सुनो, पर अपने दोस्त की बात मत सुनो, वो तुमको नशा करने को कह रहा है, उसकी बात मत सुनो. लेकिन दोस्त जो कह रहा है, वो ज्यादा मज़िदार लगता है, आपकी बकवास की तुलना में. यही सच है, है न? तो ये काम नहीं करने वाला. अगर आप अपने बच्चे को एक जबरदस्त अहसास के साथ बढ़ने देते हैं, उसकी अपनी समझ और उसके अपने फैसलों के, तो आप देखेंगे, वो मदद लेना चाहेगा, क्योंकि उसे आसानी से यह अहसास हो जाएगा, कि उसकी अपनी बुध्धी और समझ अभी हर चीज के लिए काफी नहीं है, लेकिन अगर आप उसे इस तरह पालेंगे, कि उसे आपकी सला सुननी ही होगी, तो वो विद्रोही बन जाएगा, जब अच्छी बाते बताई जाएगी, तब भी वो वो नहीं करेगा, वो उसका उल्टा करेगा, कई माता पिताई अनुभव क कर रहे हैं, है न, वो उसका ठीक उल्टा करना चाता है, बस आजाद महसूस करने के लिए, क्योंकि उससे आजाद होने का मतलब भी नहीं पता, तो चार साल के उम्र बुरी नहीं है, अब आप उनके साथ बस एक और इनसान के जैसा बरताव शुरू कर सकते हैं, मेरा अपने बारे में ऐसे महान विचार न रखें, आप जीवा नहीं बना सकते, आप तो केवल जेनेटिक सामगरी दे रहे हैं, एक शरीर के निर्मान के लिए, और आपने तो इन चीजों के बारे में सोचा भी नहीं, आप शारीरिक मजबूरियों के चलते कुछ करते हैं और व आपने नहीं बनाया है, ये एक सवभाग्य है कि वो आपके माध्यम से आये हैं, इस सवभाग्य का आनंद लीजिए, इस सवभाग्य का समान कीजिए, इस सवभाग्य का दुरुपयोग मत कीजिए, ये बहुत महत्वपूर्ण है, आपको ऐसा या वैसा क्यों पाला गया, आपको बड़ा होकर एक इंसान बनना चाहिए, है ना? दरसल लोग कभी ऐसा महाल ही नहीं बनाते जिसमें कोई व्यक्ति फल फूल सके. उन्हें वैसा ही पाला जाता है जैसा आप उन्हें बनाना चाहते. वैसा नहीं, जैसा उन्हें एक जीवन के रूप में होना चाहिए. अगर आप उनके दिमाग में कचरा नहीं ठूस रहे हैं, उनके भीतर चीजों को ध्यान से देखने की ख्रमता है, और चीजों को ध्यान से देखने से स्वाभाविक रूप से लाखों सवाल पैदा होते हैं. आप अपनी समझ के अनुसार जितने हो सके उतने सवालों का जवाब दीजिए. आप जो नहीं जानते होने बता दीजिए, मुझे नहीं पता. मैं बस तुम से कुछ साल पहले ही आ गया, इसका मतलब ये नहीं कि मुझे सब कुछ पता है. अपने बच्चों के सामने स्वीकार करें, दिक्कत क्या है? आपको लगता है कि वो पढ़ नहीं सकते? कि आपकी बातों में सच्चाई नहीं है? आपको लगता है कि वो देख नहीं सकते? अगर आपको लगता है कि वो देख नहीं सकते, तो मैं आपको बता दूं कि 10, 12 या 13 का होने पर, अगर उनके भीतर कोई समस्या है, तो वो आपके पास नहीं, अपने दोस्तों के पास जाते हैं. क्यों? उन्हें लगता है कि दोस्त आपसे कहीं ज्यादा सच्चे हैं, कोई और कारण नहीं है आया ना? आप ऐसे दिखावा करते हैं, मानों आप स्वर्ग से टपके हो आपकी बक्वास कौन सुनना चाहता है? अगर आप 10-12 साल की उम्र तक उन्हें ब्रेनवास ना कर दें, तो वो नहीं सुनेंगे, कोई भी समझदार इंसान फालतू बातें नहीं सुनेगा आया ना? बच्पन से उसी की घुट्टी ना पिलाई गई हो तो तो इस सौभाग्य को पूरी सावधानी और सम्मान के साथ संभालिए इसका दुरुपयोग मत कीजिए आपको बस उन्हें गलत प्रभावों से बचाना है बाकि उन्हें आजाद छोड़ दीजे अगर आपको लगता है कि वो गलत रास्ते परी जाएंगे तो ये आपका खुद का अनुभाव होगा आपको खुद पर पूरा भरुसा है मेरे बच्चे गलती ही करेंगे बस उन्हें उन्हें गलत प्रभावों से बचा कर रखें और साथ ही वो आपके प्रभाव से भी मुक्त होने चाहिए क्योंकि वो भी एक बुरा प्रभाव है मैं कह रहा हूं कि अगर आप यह दिखा सकेंगे जो आप कर रहे हैं वो वास्ताव में महत्वपूर्ण है और आप इसमें अपनी जिंदगी लगाने को तैयार है तो आपके बच्चे उसमें अपनी जिंदगी क्यों नहीं लगाएंगे अगर आप ऐसा समर्पन नहीं दिखाते अगर आप जीवन के साथ वैसा जुड़ाव नहीं दिखाते और आप उनसे कुछ महान बनने की उम्मीद रखते हैं नहीं, ऐसा नहीं होगा और वो आपकी बखवास नहीं सुनते वो देख रहे हैं कि आप क्या करते हैं और आप क्या हैं, है न? तो अगर आप बच्चों को बड़ा बनाना चाहते हैं तो पहले खुद को बड़ा कीजिए बच्चों की चिंता मत कीजिए बस खुद को एक शांदार इंसान में विक्सित कर लीजिया अगर आप ऐसा करते हैं तो उनके साथ भी वही होगा ये गलत नहीं हो सकता लेकिन इसकी कोई गैरंटी नहीं है जीवन के हर पहलू की तरह इसकी भी कोई गैरंटी नहीं है क्योंकि सडक पर कोई और ज्यादा शक्तिशाली प्रभाव मौजूद हो सकता है